नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobstoday में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार पुलिस भर्ती 2023 के बारे में। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा कि हमारे जो साथी हैं जो आप लोग को जो है कुछ वीडियो अभी जो है हाल फिलहाल में प्रोवाइड कराए हैं, इन्फॉर्मेशन दिए हैं जॉब के बारे में, उन्होंने जो है आज से तीन रोज़ पहले ही जो है वह बिहार पुलिस की भर्ती के बारे में बताया था कि आने वाली ये वैकेंसी है करीब जो है चालीस हज़ार पदों की जो है वो अभी रिक्रूटमेंट देने वाले हैं, जिसमें से आपको इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट पे ये भर्ती आ गई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप जाइए आई बटन पे ऊपर लिंक है तो वहाँ से जाके चेक करिए और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है, जाके ज़रूर एक बार देख लीजिएगा वो वीडियो। अब दोस्तों मैं बताने वाला हूँ कि ये जो बिहार पुलिस की नई भर्ती है वह दो हज़ार तेईस की वो आ गई है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट है, जिसमें महिला एवं पुरुष दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। बारहवीं पास हैं जो ट्वेल्थ पास कर सकते हैं, कर रखे हैं किसी भी सब्जेक्ट या ट्रेड से, वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन कब से चालू होने वाली है वो जानकारी दूंगा। और इसकी Official Notification आ गई है, कब से कब तक आप लोग को आवेदन करना है, एग्जाम कब है, एज क्या रहेगी, सिलेबस क्या है, संपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी। बस आपको क्या करना है, वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको पूरी चीज़ें समझ में आएगी। और जो नए कैंडिडेट हैं उनको ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखनी है कि वीडियो को जो है अच्छे से देखनी है ताकि आपको पूरी चीज़ें समझ में आए और आप जो है अपना सिलेबस अच्छे से यहाँ पे वह जानकारी लोगे तभी आपकी जो है वहाँ पे प्रिपरेशन भी अच्छी हो पाएगी। तो आगे बढ़ते हैं, नोटिफिकेशन आपको दिखाते हैं आगे बढ़ के। आप दोस्तों देख सकते हैं ये इसकी एडवर्टाइजमेंट है और ये केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती की है। यहाँ पे आपको डिटेल में सारी कुछ जानकारी मिल जाएंगे और आवेदन जो स्टार्ट होगा, ठीक है, वो यहाँ पे दे दिया गया है और लास्ट डेट भी दे दिया गया है और तमाम चीज़ें जो है यहाँ पे दी गई है। विज्ञापन संख्या one oblique two thousand twenty three के मुताबिक ये जो है वो वैकेंसी निकली है। सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ पे कहा गया है कि जो सशस्त्र पुलिस वाहिनियों एवं अन्य इकाइयों में सिपाही पद के लिए जो वैकेंसी आई है उसकी सैलरी जो होगी लेवल थ्री से, तो वो इक्कीस हज़ार सात सौ से स्टार्ट होगी, उनहत्तर हज़ार एक सौ तक आपकी यहाँ पे सैलरी बनने वाली है। रिक्तियों की यानी टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की संख्या इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे है। उसी में यहाँ पे कहा गया है कि आपकी जो ऑनलाइन फॉर्म है वो प्रारंभ जो होगी ऑनलाइन आवेदन करना, ठीक है, वह बीस छः दो हज़ार तेईस से आरंभ होने वाली है। और भी सारी चीज़ें दी गई हैं जो कि आपको इस तरह से यहाँ पे देखने को मिलेगी। लेकिन मैं आपको यहाँ पे दोस्तों बता दूँ कि काफ़ी सारी चीज़ें जो है दी गई हैं जो कि वैकेंसी से रिलेटेड हैं, लेकिन यहाँ पे मैं आपको कुछ इस तरह की इम्पोर्टेंट जो जानकारी है वो देने वाला हूँ क्योंकि आप लोगों का समय बहुत ही कीमती है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आगे चलता हूँ तो मैं एजुकेशन रिलेटेड जानकारी दे दूँ जो कौन कौन से कैंडिडेट आवेदन करेंगे। सबसे पहले वो भारतीय होनी चाहिए। दूसरा है कि अभ्यर्थी की शैक्षणिक योग्यता जो है कहा गया है टेन प्लस टू मांगा गया है, जो कि एक आठ दो हज़ार बाईस तक कंप्लीट हो जाना चाहिए, तभी आप लोग इसे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। उसी तरह से थोड़ा सा नीचे ऊपर आते हैं तो हम आपको पाठ्यक्रम के बारे में बता दूं कि यहाँ पे पाठ्यक्रम का भी डिटेल में जानकारी दिया गया है। कहा गया है कि लिखित परीक्षा का स्तर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की दसवीं कक्षा यानी मैट्रिक अथवा समकक्ष स्तर की होगी। लिखित परीक्षा में हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, विज्ञान, भौतिक रसायन शास्त्र और प्राणी विज्ञान जो है, वनस्पति विज्ञान, ये सब शामिल रहेंगे। छठा कॉलम में कहा गया है कि सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक मामलों से संबंधित जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे उसको भी इसमें ऐड किया जाएगा, जो कि टोटल हंड्रेड मार्क्स की क्वेश्चन होने वाली है। इन सभी जो है सब्जेक्टों से एक सौ नंबर की क्वेश्चन पूछी जाएगी। और यहाँ पे कहा गया है कि ये हिंदी और अंग्रेजी दोनों में होगी क्वेश्चन और दो घंटों का आपको समय मिलने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, एक सौ नंबर के क्वेश्चन होंगे जिसको आपको जो हल करने के लिए दो घंटे दिए जाएंगे, काफ़ी अच्छी समय दी जाती है। उसके बाद कहा गया है यहाँ पे डिटेल में कि जो भी कैंडिडेट यहाँ पे यानी रिटन एग्ज़ाम पास करेंगे तो जितना पोस्ट है करीब इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्कीस पोस्ट है, तो उसका पाँच गुना जो कैंडिडेट हैं उनको जो है वह फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, ये चीज़ यहाँ पे कहा गया है। तो पाँच गुना कितना हो जाता है, वही बीस इक्कीस हज़ार एक लाख जो है कि करीब यहाँ पे एक लाख पाँच हज़ार, एक लाख दस हज़ार कैंडिडेट को जो है वह फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, ये चीज़ यहाँ पे कहा गया है। वहीं पे दोस्तों अगर एज के बारे में मैं आपको बता दूं तो जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, कहा गया है फर्स्ट कॉलम में सामान्य अनारक्षित वर्ग के जो पुरुष एवं महिलाएं उनकी उम्र जो है अठारह से पच्चीस वर्ष तक की गई है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, अधिकतम जो है पच्चीस वर्ष है। वहीं पे दूसरा नंबर में कहा गया कि पिछड़ा वर्ग कोटि एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के जो कोटि के पुरुष के लिए जो है न्यूनतम उम्र जो है अठारह वर्ष और अधिकतम जो है सत्ताईस वर्ष तक यहाँ पे कहा गया है। पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के कोटि महिलाओं के लिए न्यूनतम जो अठारह उम्र रखा गया है, न्यूनतम अठारह साल, अधिकतम जो है अट्ठाईस वर्ष यहाँ पे दिया गया है। और अनुसूचित जनजाति और जो जाति और जनजाति के पुरुष और महिलाओं के लिए अठारह से लेकर जो है तीस वर्ष तक का उनका उम्र दिया गया। और सभी कोटि आरक्षण कोटि के बिहार के जो भी प्रशिक्षित एवं बिहार में नामांकित गृह रक्षकों को निर्धारित बिहार जो निर्धारित विहित अधिक जो अधिकतम उम्र सीमा है वह पाँच वर्ष की और छूट दी जाएगी इसमें, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो ये सारी चीज़ें कहा गया। और आपका डेट ऑफ बर्थ जो लिया जाएगा वो मैट्रिक के सर्टिफिकेट के हिसाब से दिया जाएगा, लिया जाएगा। और यहाँ पे अभ्यर्थियों का शारीरिक जो मापदंड दिया गया वो फिजिकल जो एबिलिटी है, ऊंचाई यहाँ पे जो है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। जो अनारक्षित वर्ग के महिला पुरुष हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ। और जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुष हैं उनको एक साठ सेंटीमीटर यहाँ पे मांगा गया है और सभी महिलाओं के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर यहाँ पे मांगा गया है। सीना फुलाने के लिए जो है वह पुरुष को कहा जाएगा, जो कि बिना फुलाए इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए और फूलने के बाद छियासी होना चाहिए, यानी कि पाँच सेंटीमीटर आपका यहाँ पे फूलना चाहिए, ये चीज़ कहा गया है। उसी तरह और भी सारी चीज़ें जो है नीचे देख सकते हैं। सबसे पहला चरण आपका जो है प्रथम चरण में लिखित परीक्षा होगा, जिसके बारे में आपको मैंने पहले ही जानकारी दे दिया हूँ कि क्या क्या वहाँ पे पूछे जाएंगे। एक सौ नंबर के क्वेश्चन होंगे, दो घंटे समय दिए जाएंगे और ओ एम आर जो सीट होती है उसी के मुताबिक आपका यहाँ पे जो है वह एग्ज़ाम लिया जाएगा उसी के हिसाब से, ठीक है। अब दोस्तों मैं थोड़ी सी रिक्तियों के बारे में जान लूँ कि ऑल ओवर जो वैकेंसी आई हुई है इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे, वो कोटि वाइज कितना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है कोटि क्रम में दिया गया है। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो सामान्य वर्ग के जो है अनारक्षित कस्टम कैंडिडेट हैं, ठीक है, तो उनका जो है यहाँ पे पचासी सौ छप्पन पोस्ट दिया गया, यानी आठ हज़ार पाँच सौ छप्पन पोस्ट इसमें दिए गए हैं, ठीक है। और आर्थिक रूप से जो कमज़ोर है, जो ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट हैं, उनको यहाँ पे इक्कीस सौ चालीस पोस्ट दिए गए हैं। अनुसूचित जाति के लिए जो है चौंतीस सौ पोस्ट दिया गया है, अनुसूचित जनजाति की अट्ठाईस दो सौ अट्ठाईस और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए जो है वो आपको यहाँ पे वैकेंसी ज़्यादा देखने को मिलेगी, जो कि अड़तीस सौ बयालीस पोस्ट है। वहीं पे दोस्तों जो पिछड़ा वर्ग के जो है वह छप्पन ट्रांसजेंडर सहित जो है यहाँ पे लिया गया है, जो कि यहाँ पे पच्चीस सौ सत्तर पोस्ट दिए गए हैं। और पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए यहाँ पे जो है वह छः सौ पचपन पोस्ट दिए गए हैं। दो सौ दो सभी मिला के जो है यहाँ पे इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट बन जाते हैं। और विभागीय जो है उनके लिए पोस्ट जो है चार सौ अट्ठाईस रखा गया है और गृह जो विभाग रक्षीय शाखा से हैं उनके लिए छप्पन पोस्ट यहाँ पे रखी गई है। ये चीज़ यहाँ पे जानकारी दिया गया है। बात कर लेते हैं दोस्तों कि हम लोग जो है इसे अप्लाई कहाँ से करेंगे और कितनी फ़ीस लगेगी। तो यहाँ पे देखिए कहा गया कि ऑनलाइन आवेदन करने के लिए बीस छः दो हज़ार तेईस से ये जो ऑनलाइन फॉर्म शुरू होगी वो आप जो है इसके website W W dot C S B C dot V I H dot N I C dot in पर आप लोग जो है इसे लिंकअप कर सकते हो, उस पर जाके इसे अप्लाई कर सकते हो। मैं इसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में ताकि आप लोग को आसानी हो ढूंढने में, ठीक है। उसके साथ यहाँ पे ये कहा गया कि किसको कितने जो है वह फ़ी देने पड़ेंगे। देखिए जितने भी जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले मेल कैंडिडेट हैं, ठीक है, उनको यहाँ पे जो है वो छः सौ पचहत्तर रुपया यहाँ पे जो है मांगी गई है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। यहाँ पे कहा गया है कि देख सकते हैं बिहार राज्य के मूल निवासी अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग एवं अनारक्षित सामान्य वर्ग के पुरुष अभ्यर्थियों एवं राज्य के बाहर के अभ्यर्थी, चाहे वो किसी भी प्रकार के हो, ठीक है, तो उनके लिए जो है महिला हो या पुरुष हो, उनको यहाँ पे छः सौ पचहत्तर रुपया फ़ी पेमेंट करना ही होगा। और जो एस सी एस टी या फीमेल कैंडिडेट हैं, ठीक है, ऑल कैटेगरी जो कि बिहार के निवासी हैं, उनको मात्र एक सौ अस्सी रुपया यहाँ पे जो है फीस पेमेंट करना होगा। ये चीज़ ध्यान रखिएगा आप। तो मैंने ओवरऑल जितने भी जानकारी थी लगभग मैंने बता दिया हूँ। और लास्ट डेट के बारे में एक बार मैं फिर से बता दूँ और शुरू डेट के बारे में, ऑनलाइन जो फॉर्म इसकी स्टार्ट होगी वह बीस छः दो हज़ार तेईस को होगी। लास्ट डेट जो है बीस सात दो हज़ार तेईस का होने वाला है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। एग्ज़ाम डेट की अगर बात कर लूँ लिखित परीक्षा की, तो इसकी एग्ज़ाम जो है अगस्त और सितंबर के यहाँ पे जो है बीच में होने वाली है, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, उसी हिसाब से आप लोग अपना प्रिपरेशन चालू कर दीजिए। किसी तरह की और भी सहायता हो तो कमेंट बॉक्स में एक बार ज़रूर कमेंट कीजिए ताकि आपको मैं वहाँ पे कुछ भी हेल्प कर सकूँ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते फिर अगली वीडियो में।